पहला पहला चोटा सा स्टोपिज ले लिया है और एगना अमारे अरियाने कल्चर है इसका बुरा मतमानियों यह होका रात का जो सफर करने में मजाता था ना बाई मेरेको वह मजा मतलब और की चीज में या तो यह मजाना हर इंडिया वाला ले बाई अधिक गूड मोर्निंग गाईज वेल्कम बैक टूदा चैनल एक्स्प्लोर टू इंडिया तो आज वो टाइम आ गया भाई जाना मेरे को बोल रखा था मैंने कि वह हम जाएंगे गोवा तो गोवा जाएंगे अंधेरा आए इस टाइम पर रोड पर और आम निकले वाई गर स पर आएंगे और ** सता बजे दो आठ पाइव क्या हुआ है शाम की अटा जीन रिखतले एक वे मिन्य hazard और निक्समारी हम जांपने मुंबैं एक्सप्रेस जोग है अपने वह सामने देख मीच न परिपरर डियों नौना यहां से च्पार्ट करते जेंद गोवा वडिबावले ट्रिप का तो अभी निकल रहे हैं आप अपन करती स्टार्ट और जर्णी अपनी जो है न भाई वो उगी आपंडाउं पांच ग्लो मेटर के आसपास की तो बाज घेलो मेटर अपन रहेगा अपना तो हम जा रहे हैं शिताख वह तो शिदा तो यहार बोल सकते हैं क्योंकि दो तीन तीन दिन तो आराम से लग जाएंगे बागी मैं आप लोगों को अपडेट दूंगा कि कितना गोवा तक का मेरा जो मेरी जो आइटमटी है कितना तेल लेगी और कितना टूल टेक्स होगा तो सारी अपडेट आपको इस वीडियो मिलेगी क्योंकि अब हम जा रहे हैं साउथ की साइड साउथ इंडिया की साइड तो यह डिप मेरा मतलब पहले से ही प्लान करक्का था और मेरे को जरूर जाना था तो वहांपे ना हम आप लोगों को दिखाएंगे 25 दिसंबर और 1 जनुरी जो वहां का जो प्राउड होता है ना या इतना मतलब था निक्राउड तो मजा तो था गोवा का यार अपना एक लगी मजा गोवा का लेकिन आज का जो है ना आज तारीक है वाई 21 दिसंबर और आज हम जा रहे हैं सीदा गोवा की तरफ तो देखते हैं वाई किस टाइम तक कितने दिन में और या कितने घंटों में पोस्ते हैं दिखाते हैं वाई वाकी यह ना हम चड़ गया मुंबई एक्सप्रेस्वे पे और यह मुंबई एक्सप्रेस्वे अपना जो है यह मतलब ना यह मालूब मुंबई तक चोदा सो किलो मिंटर के आसपास है मुंबई तक की का डिस्टैंस का तो ना भाई आपने साथ जो जा रहा है रवी जा रहा है साथ में जीन से अपना फ्रेंड और अभी हम निकर लिए भाई अपना मुंबई एक्सप्रेस्वे से जो की अपने को यह केंपी से पगड़ा आ करता है एक दूसरे को तो भाई बाकी रास्तेगा व्यू रास्तेगा नाइट का और जो भी कुछ रहता हुआ आप लोगों सामने शेयर करेंगी अभी फिलाल चल बड़े और वाई मैंने नया माइक भी लिया है इसले भी लास्ट विलोग में आप लोगों ने देखा वा ब मतलब बहुत जादा गर्मी है और यहां का जो डिगी सेल्शीस है वो 16 डिगी है और मैंने ना देखो लाइट क्या बंदवस्त किया यह देखो वाई ऐसे दिखेगा यह बलब देखो तो वही जरूरी था यार इस लाइट में काम नी बनता आपना जो पर जो गाड़ी की ल चोटा सा स्टोपिज ले लिया है और एकना अमारे अरियानिया कल्चर है इसका बुरा मतमानियों यह होका और अपना समान दिखाता हूं मैं आप लोगों को सारा सेट अप ना गाड़ी गेंदर है तीन पेटी पानी की है और जो भी कुछ है मैं वरना टोर्च उनक तो यह देखो श्लेंडर बिलेंडर सारा सामान और बैग वैग सब कुछ है अंदर और हाइवे कितना मस्त यार जबरदस्त और ठंड ठंड तो बहुत जबरदस्त अबाई बाई चीम टातना ध्यान रही तबाई ठंड जबरदस्त और मैं तो आया भी हूं यह अपना टीशिट डा फुल फुल हावा ते जना इसके कारण यह कान बाई और तो कुछ खास कारण ना है ठंड लगनेगा भागी ठीक है बागी पीछे का आई वे देखो भाई रात का जो सफर करने मजा ता ना बाई मेरको वो मजा मतलब और की चीज में आता और यह मजाना हर इंडिया वाला ल लेकिन मेरे साथ मिलो लेकिन खुद भी ट्राइविंग करके देखो भाई रात को ठंड तगडी ठंड और भाई एक्साइड़ लेवल ना इतना उप्र है बहुत उप्र है भाई फुल एक्साइड़ फुल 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 दोजार किलो मेटर का वन साइड अपना कुछ भी नहीं लग रहा कुछ भी तो भी हम एक्जिट होगे यह लाल सोट वाले लाल कोट लाल सोट है लाल कोट है यह जो डोसा से आके चलेंगे ना जैपूर के यह पड़ता है तो यहां से हम करोश करके और अब इस हाईवे यह आईवे ना आगे तक नहीं बना जो मुंबई दिली मुंबई एक्सप्रेस वे है यहां तक का था हम चले होंगे करीवन करीवन 200 किलो मेंटर के आज पास तो अब इस से आगे हमें जाना पड़ेगा अपना मतलब जो नैशनल आईवे जो छोटे आईवे हैं उन से होते हुए यह जो में बड़ा आईवे था यह यहां तक देखो भाई प्राट्या फुल मजा मस्त भाई गर का सवात तो भाई अलगी है और यह ना विजिविल्टी पता क्यों खराब हो रही है क्योंकि ना शीशा थोड़ा सा साफ नहीं है अदरवाई मैं यहां से उतार के दिखाऊ ना तो यह देखो भाई शीशा अब बगैर श सीश्रे को देखते हैं तो अब भाई अब हमें लगाना पड़ेगा मैप और मैप की साहता से जाना पड़ेगा आगे जालते हैं लोगी पहला स्टोपिज ले लिया चाय का तो यहां पर अपना चाय पीक है हम आगे लाल शोट तो यहां पर रूख के वाई थोड़ी देर के लिएक कि यहां पनी काडी खडी यहां पर एकस्प्लोर और भाई थंड बोजवरतस्त वाई बोजवरतस्त थोड़ी इसी आग भए गारा सेकर मैं करहां तो गोडि में जांगे बैठ रहा हूं वाई बढ़ी मैं गारी मैं बैठ ही थिक है है थंड लाग है अकताश्ष भाई बहुत तगड़ी ठंड है हम तो बैटके बनी गाड़ी में आके इस लाइट का भी अपना अलग ही सब है गया है यह देखको मस्त कितना भी आगर कितनी भी रोशनी करनी है कोई इस्यू निया कोई भी इस्यू निया ना किसी टोर्च की जरूरूरूत है ना किसी कितनी है अपना अपना जलाया और अपना आराम से कहीं पर भी एंडल कर लिए यह देखो भई जबरदस्त है यह गाड़ी में रखा था फर्स्ट टाइम पर यूज गया मैंने इसको तो गाड़ी में रखा था तो मेरे को ध्यान आया वैसे ही कि यार मिरे पास नहीं कि ल. कि ल.ट ल.ध एं ल.घ बलब है यह अपने अपने अन्य कि ल.ट अइसमय देख आल लिया और देखियों मेरे को बड़ी आ काम आ जाना है और धर बचान जबरदस्त है बहुत जबरदस्तंद्ध तो छां पीके फिर निकलते हैं hasta फनहें कंश रहीं करका दों इस चावर तन पीना हो तो है तो सही है भई लेकिन आएक्षाइटिड लेवल बहुत है बहुत आई लेवल का है बहुत आई लेवल का क्योंकि यार फर्स्ट टाइम मेरा ना ये फर्स्ट ट्रिप है जो मैं गटीनु दो हजार किलोमेटर की ड्राइविंग करूंगा तो अलग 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 एक्सपिरिंस अलग अलग चीजे तो इंजोई करते हैं और ठंड का सफर का खाने का प्राठो का हर चीज का मजा लेते हुए अपना आगे की तरफ निकल रहे हैं तो राजस्तान की चाय ना वह बड़ी अबनाने जो होता ने बाता न है उसमें देखते हैं कैसी प Schritt कुलच की चाय लेकिन की ठीक ότι लेगते हैं वह गुलकि शुलच चाय का जो गिलास होता ना उसमें देते हैं तो उसमें दिखाते है आप लोगों को चाहे लबी मिट्टी के बरतन में चाहे अलगी टेस्ट था इसका चाहे तो मैंने फिनिस कर दी भाई ताइम हो गया सवा एक हो गया रात गया और एक अधे घंटे की नीन तो मैंने जरूर लिये तब तक यह अधाय काईड़ी चला ना था कि दिजल दूसरी बारी यागी दिजल गरगवानेगी एवर थोड़ा सागे करके है और तंगी खोल दियो कि दूसरी बारी यागी डिजल दलवानेगी पर लारी आने में दलवाए जाए अब एमपी जे हैं फोन पे हो जाएगा है और ले ले और ले थोड़ा सा कि बैज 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 ताइम हो गया सुबहे के साड़ इच्छ है और अभी तकन दे रहा है यह पैटल कि अगे भाई दो बर कि अगने भाई और ला अधिच घलती कर दिए मैं सो चगर्म है यहाँ तु थंड करदी है जिए जू पे बोल्बाइ ये यहाँ यहाँ बाई अग्डर मी यहाँ आटाथा सु ठेंडाति गाड़ा में आपनी आपयात द्टी अब देखो टंग की फर्स्ट टाइम देखा मैंने यह एक बार फुल कुराने पर नोसो सुत्रा की रेंज अधरवाइज ना आठ सो शोग पर की रेंज नहीं जाती थी आठ सो आठ सो आठ सो दाठ सो बीज या साथ सो मतलब साथ सो असी नबबे इस तरीके से थी रेंज लेकि आठ से करीवन करीबं सो क्लोमेटर के अस-पास तो अमने अब नेक्स टेस्ट इस इस डाल दिया अपनी पुने की पुने दिखा रहा है 692 किलोमेटर 14 गंटे का रसता तो आज रात तक हम पुच जाएंगे आज शाम तक पुच जाएंगे पुने और पुने से आगे एक रो कोमेंट और चेनल को सब्सक्राइब कर लो भाई क्योंकि पूरा इंडिया को बना आप लोगों को